नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है उज्जवल और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आज से, ठीक है, मतलब अब 15 जनवरी से आप कैसे PHYSICS को स्टार्टिंग से पढ़ के और 35 में 35 फोड़ सकते हो। दोस्तों इतना आसान स्ट्रेटजी, इतना लाजवाब बवाल, ठीक है, आपको स्ट्रेटजी मैं बताने वाला हूँ कि अगर आप इसको फॉलो कर लेते हो अगले डेढ़ महीने तक, दो महीने तक, तो आप ईजिली 35 में 35 आसानी से स्कोर कर लोगे। दोस्तों बस मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, बहुत छोटी वीडियो रहेगी, ठीक है, बस लास्ट तक अच्छे से देखिएगा और पूरा हो सके तो नोट डाउन कर लीजिएगा, आपको बहुत फ़ायदा करेगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बस आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि जो भी मैं यहाँ पे अभी लिखा रहा हूँ, ठीक है, बस पाँच से सात मिनट की वीडियो होगी, पूरा अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा, अच्छा लगेगा तो ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले कि आपको यहाँ मान के चलो आप पंद्रह तारीख से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, fifteenth of Jan fifteenth of January से आप अपनी अगर प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे फिफ्टीन की जगह पे मैं एक्स रख ले रहा हूँ, ठीक है। मान के चलिए कि आपको अगर पंद्रह को पेपर ये वीडियो नहीं मिलता है या जब भी मिलता है, ठीक है, तो उस दिन जिस दिन से भी आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं वो अपना यहाँ पे डेट लिख लीजिएगा, ठीक है। जनवरी से आप आराम से PHYSICS को, ठीक है, PHYSICS पढ़ के thirty five out of thirty five कैसे लाएंगे। दोस्तों देखिए बहुत आसान है, बस मैं आपको जो बता रहा हूँ बस आप देखते जाओ, ठीक है। दोस्तों चार स्टेप में मैं आपको पूरा PHYSICS का स्ट्रेटजी बता रहा हूँ, ठीक है। ये चारों स्टेप अच्छे से नोट डाउन करेगा। पहला स्टेप सिलेबस, ठीक है यार, कोई भी काम कर रहे हो उसके बारे में अगर आपको पता है कि क्या है और कैसे करना है तो वो चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी। सिलेबस जानेंगे, फिर मैं आपको एक छोटा सा प्लान बताऊंगा, ठीक, फिर उस प्लान को, ठीक है, कितने दिन में आप अंजाम देने वाले हो, ठीक है, शेड्यूल कर लो, और इस शेड्यूल जब आप कर लो तो कैसे उसको एग्जीक्यूट करना है, ये चारों सिलेबस को जानेंगे। देखो यार कोई भी कितना भी बड़ा काम हो अगर, ठीक है, उसकी प्लानिंग आप कर लेते हो तो वो काम पचास परसेंट वहीं पे ख़त्म हो जाता है, ठीक। तो अगर आपका सिलेबस है, इसको अगर आप प्लान कर लिए, ठीक, शेड्यूल बना लिए कि कब से कितने दिन में क्या ख़त्म करना है, ठीक है, फिर एग्जीक्यूट कैसे करना है मैं अभी आपको थोड़ी देर में बता रहा हूँ। तो सबसे नंबर वन पहला दोस्तों सिलेबस। तो आपका अगर मैं सिलेबस देखूँ तो सिलेबस टोटल सात चैप्टर है, one two three four five six seven. देखिए दोस्तों पहला आपका है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ठीक है, दूसरा है आपका रे ऑप्टिक्स, तीसरा है आपका वेव ऑप्टिक्स, फोर्थ है डुअल नेचर, ऑफ मैटर और रेडिएशन, ठीक। फिर आपका है एटम, न्यूक्लियाई, फिर आपका सेमीकंडक्टर। देखिए दोस्तों, हमने सिलेबस जान लिया कि चलो भैया हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आ रहा है, रे ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स आ रहा है, dual nature, atom, nuclei, semiconductor, ये हमारे सात चैप्टर्स Term-2 में आ रहे हैं, ठीक। तो अगर दोस्तों अगर हम इस, आ, इन, इस, इसका वेटेज देखें, ठीक, तो electromagnetic wave, ray optics, wave optics, इससे टोटल आ रहे हैं आपके 17 मार्क्स, ठीक है। मतलब तीन चैप्टर अगर आप पढ़ते हो तो आपके 17 नंबर आएंगे, ठीक है। और उसके बाद से ये, ये सेमीकंडक्टर, ये सेमीकंडक्टर अकेले 7 नंबर का, ठीक है, ये अकेले सेमीकंडक्टर 7 नंबर का। बाकी दोस्तों ये जो तीन है, ठीक है, ये तीन है आपका 11 नंबर का, ये आपका 11 मार्क्स, ठीक है। तो ये आपका सिलेबस है और ये इसका वेटेज। अब मैं आपको एक, अब ये तो आपका सिलेबस है, सब कोई बता देता है। अब मैं इसमें क्या, कौन सा प्लान बताने वाला हूँ या कौन सा क्या इसमें करूँगा, तो स-, अब इसको सबसे पहले हम आसान बनाते हैं, ठीक है, थोड़ा इसको तोड़ के और आसान बनाते हैं। चलिए इसको पहले सिलेबस को नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है, हो गया। अब देखिए दोस्तों, दूसरा स्टेप है, सिलेबस वो था आपका, वेटेज भी वो था, दूसरा था प्लान। प्लानिंग कैसे करनी है दोस्तों, देखिए प्लान तो देखिए दोस्तों, इल-, आ, सबसे पहले अब चैप्टर का सीक्वेंस मैं आपको बता रहा हूं। पहला इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ठीक। दूसरा dual nature of matter, dual nature of matter, तीसरा एटम, चौथा न्यूक्लियाई, पांचवा सेमीकंडक्टर।
दोस्तों देखिए रे ऑप्टिक्स वेव ऑप्टिक्स को अभी हमने बाहर निकाल दिया है। क्यों? क्योंकि वो अपने आप में बड़े चैप्टर्स हैं और उसको करने के लिए कम से कम आपको वन वीक छः सात आठ दिन भी चाहिए, ठीक है। क्योंकि आप देखो क्रिटिकल थिंकिंग, ठीक है, इतने डेप्थ में फिर क्वेश्चन आने वाले हैं आपके Term-2 में, तो आपको चैप्टर की एकदम डिटेल से डिटेल आपको आनी चाहिए। तो आपके पास टाइम पूरा है, ठीक है, तो उसमें आप घबराओ मत कि कैसे करना है, मैं आपको अभी बता रहा हूँ। तो अगर आप देखो electromagnetic wave, ray optics, wave optics 18 number का है, तो यानी 6-6 नंबर कंट्रीब्यूट करेगा तीनों चैप्टर, तभी तो 18 नंबर होगा। लेकिन आ, रे ऑप्टिक्स वेव ऑप्टिक्स में से थोड़ा वेटेज उसका ज़्यादा है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में 4 या 5 नंबर का हमेशा आता है, मतलब हर साल 4 या 5 नंबर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से आता है। हम्म, तो मान के चलो हम 5 नंबर इससे मान लेते हैं, 5 नंबर हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैग्नेटिक वेव से मान लेते हैं। रे ऑप्टिक्स वेव ऑप्टिक्स को अभी छोड़ दीजिए, ठीक है। फिर dual nature of matter, atom, nuclei, ये आपका तीनों चैप्टर एकदम आसान पिद्दी से चैप्टर्स हैं दोस्तों। 11 मार्क्स आपके प्यार से आपके हाथ में आ जाएंगे, ठीक। फिर सेमीकंडक्टर अगर देखा जाए तो ये अपने आप में एकदम लड्डू सा चैप्टर है, 7 मार्क्स यहाँ पे, यहाँ पे बस प्रिंसिपल डिवाइसेस, ठीक है, बस पढ़ना होता है, intrinsic, extrinsic, half diode, full diode, ठीक है, जेनर डायोड, यही सब चीज़ें आपके पढ़नी होती हैं, तो बहुत आसान है। इसमें डेरिवेशन वेरिवेशन, इससे डेरिवेशन आता ही नहीं है, बस इससे इसके मशीन्स जो होते हैं दोस्तों, half full wave rectifier, half wave rectifier, ठीक है, बस यही पूछता है। तो आप चाहो तो इसको अच्छे से कर सकते हैं 7 नंबर के ये। तो देखिए रे ऑप्टिक्स वेव ऑप्टिक्स को अगर हम निकाल दें, हाँ, तब भी उस अगर रे ऑप्टिक्स वेव ऑप्टिक्स आप पढ़ते ही नहीं हो तब भी आप कितना नंबर पा रहे हो, पाँच ग्यारह सोलह, सोलह चार बीस दो बाईस, ग्यारह सात अट्ठारह पाँच तेईस नंबर। देखिए दोस्तों तेईस मार्क्स, तेईस मार्क्स आपके हाथ में है, ठीक है। देखिए सबसे पहले कि देखो होता क्या है ना कि आप पढ़ने का मन नहीं करता है, PHYSICS क्या है, देखिए अगर क्या कहता है यार एक, अब मैं आप स्टोरी सुनाऊंगा तो ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा। देखो यार सीधी बात है, जो चीज़ें आसान है उसको पहले कर लो। अब जो चीज़ें जो जो सेगमेंट सबसे आसान है, जो आपको लगता है कि हाँ ये मतलब थोड़ा सा है, पहले उसको आपको दिखना चाहिए कि आपने कितना सिलेबस कवर कर लिया है, क्योंकि आपका एग्ज़ाम अभी तो दे, देखो डेट ऑफ, मैं इस, इस बारे में बातें नहीं करूँगा कि एग्ज़ाम होगा नहीं होगा, अगर होता है तो, लेकिन याद रखिएगा आपका एग्ज़ाम अब पिछले साल मई तक गया था, तो हो सकता है कि आपका एग्ज़ाम कैंसिल ना हो और आपका एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। ये वीडियो बहुत लंबी हो रही है, जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, तो ये आपका, हाँ ये आपका इतना 23 नंबर आराम से आप चाहो तो स्कोर कर सकते हो, बस यही 5 चैप्टर करके। अब अगर आप अपनी प्रिपरेशन 15 जनवरी से स्टार्ट करते हैं, मान के चलिए कि आप 15 जनवरी को आपको ये वीडियो नहीं मिलती है, कभी भी मिलती है, तो यहाँ पे उस जिस दिन से स्टार्ट करना उस दिन ये अपना डेट अपना लिख लेना, 15 16 17 जब मिले, ठीक, यहाँ पे अपना रख लेना।
और एक एंडिंग डेट भी रखना कि आपको प्रिपरेशन कब ख़त्म कर देनी है। मतलब एक, मतलब जैसे मान लो अगर मैं कहता हूँ कि चलो पंद्रह तारीख से स्टार्ट करते हो आप और सत्ताईस तारीख सत्ताईस तारीख को आप अपनी प्रिपरेशन ख़त्म करते हो, सत्ताईस तारीख को, हम्म, तो सत्ताईस तारीख को में जितने दिन आएंगे, कितने दिन आएंगे दोस्तों, फोर्टी थ्री डेज आएंगे। हम्म, फोर्टी थ्री डेज अगर आएंगे तो उस फोर्टी थ्री डेज में चैप्टर से डेज को मल्टीप्लाई कर दो। तो सपोज करिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव अगर पाँच नंबर का है तो पाँच दिन इसको पढ़ते हो, फाइव दिन यानी पंद्रह जैन से लेके ट्वेंटी जैन। दोस्तों यही, यही है तीसरा, तीसरा यही है, शेड्यूल कर, शेड्यूल कर लें हम, ठीक है, पंद्रह जैन से लेके ट्वेंटी जैन तक। फिर डुअल नेचर ऑफ मैटर ये सोलह जैन से, ठीक है, सोलह जैन से ट्वेंटी वन तक, ठीक, पंद्रह से बीस, फिर सोलह से इक्कीस, फिर एटम्स और न्यूक्लियाई बाईस से लेके, ठीक है, बाईस से लेके सत्ताईस तक, ठीक है, फिर अट्ठाईस, एटीन टू, गड़बड़ हो गया क्या, सत्ताईस अट्ठाईस टू दो तारीख तक, तीन दिन इधर दो दिन उधर, पाँच दिन, मतलब दो तारीख तक अगर आप पाँच पाँच दिन दोस्तों देखो ये, ये ऐसा चैप्टर है ना, ये एक एक दो दो दिन में ख़त्म होने वाले चैप्टर हैं, बस इसमें डेफिनेशन से याद करने हैं और छोटे छोटे डेरिवेशन हैं। डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस इसमें है, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कौन सी रेज की कितने रडार होते हैं, कौन सी रेज की कितनी फ्रीक्वेंसी होती है, वेवलेंथ, माइक्रोवेव्स के फंक्शन क्या है, सोर्सेज क्या है, यही सब सारी चीज़ें इसमें पूछते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में। डुअल नेचर एटम न्यूक्लियाई, बस दोस्तों इसमें डेफिनेशंस हैं, ठीक है, बहुत जल्दी ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। सेमीकंडक्टर बहुत आसान चैप्टर है, फट से इसको आप कंप्लीट कर सकते हो। तो देखिए प्लान यही था कि सिलेबस को मैंने आसान बनाया, ठीक है, उसको थोड़ा सा इंटरचेंज कर दिया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पहले कर दिया, dual nature atom nuclei semiconductor, ये आसान चैप्टर है, ये लड्डू चैप्टर है और इसको आप जल्दी से कंप्लीट कर लो ताकि आपको भी दिखे कि हाँ मेरा PHYSICS में इतना कंप्लीट हो गया है। ओके, फिर देखिए पाँच तारीख से लेके, सॉरी पाँच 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 नंबर का ये सपोज है, पाँच ग्यारह सात तेईस नंबर, तो पाँच पंद्रह जनवरी से बीस जनवरी तक आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ते हैं, सोलह से इक्कीस तक, बाईस से सत्ताईस, अट्ठाईस से दो, ठीक, तो आपके तेईस नंबर आपके हाथ में आ गया। अब देखिए तो ये थे दोस्तों ये आसान चैप्टर। अब बचता है आपका रे ऑप्टिक्स। एग्जीक्यूट हमने शेड्यूल कर लिया है, हाँ। अब तीसरा दोस्तों एग्जीक्यूट, अब चौथा एग्जीक्यूट कैसे करना है अभी मैं आपको थोड़ी देर में बता रहा हूँ, ये बहुत लंबा हो गया यार, ठीक है। देखिए ये सत्ताईस, मतलब एक डेडलाइन आप रखना कि आपको प्रिपरेशन अपनी कब खत्म करनी है, और ये कब पता चलेगा जब आपका डेट शीट आएगा तब। तो दोस्तों देखो मैं आपको बस यही बोलूँगा ना कि prevention is better than cure, आपने सुना होगा, तो आप तैयारी रखो, पेपर होगा तो देना, नहीं होगा तो पढ़ा हुआ कब नुकसान होता है यार, समझो बात को, ठीक है। अब बचा आपका ray optics, ray optics, wave optics.
ठीक है, देखिए तो छठवां चैप्टर, सातवां चैप्टर, तो दो तारीख तक आपका पांच पांच चैप्टर कंप्लीट हो गया है। हाँ, दो चैप्टर पाँच तारीख से कंप्लीट हो गया और आपके हाथ में आपके तेईस नंबर ऑलरेडी आ चुके हैं, मतलब आप PHYSICS में फेल नहीं होगे कैसे भी करके। ओके, अब देखिए दो तारीख से, अब तीन तारीख से लेके, ठीक है, तीन तारीख से लेके, हाँ तीन तारीख से लेके पंद्रह तारीख तक, मतलब चैप्टर थोड़ा बड़ा है तो मैंने इसको बारह दिन दे दिया है, पंद्रह, और इस वेब ऑप्टिक्स थोड़ा छोटा है तो सोलह से लेके सत्ताईस तारीख तक, नौ नौ दस दस दिन, नौ नौ दस दस दिन भी अगर आप इस चैप्टर को पढ़ते हो दोस्तों तो आपके लिए आसान, प्यार से यार। देखो रे ऑप्टिक्स से ही सारे क्वेश्चन नहीं बनने हैं या वेब ऑप्टिक्स से ही सारे क्वेश्चन नहीं बनने हैं। हाँ, ये नौ, ये ये दस दिन अगर पांच ही टॉपिक तुम दस दिन पढ़ो, दो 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 दिन में एक एक टॉपिक एकदम डिटेल में पढ़ लो, और वो इंपॉर्टेंट टॉपिक कहाँ से पेपर बनेगा यार, कहाँ से बनेगा? पूरी सारी चीज़ें नहीं आती हैं और सबको सब कुछ नहीं आता है। पेपर बस इंपॉर्टेंट टॉपिक से ही बनते हैं, वही इंपॉर्टेंट टॉपिक आप इसने अपने गिवन टाइम में पढ़ लो, खत्म कहानी। हमें क्या रे ऑप्टिक्स में मास्टरी थोड़ी करनी है, बस जो इंपॉर्टेंट है पढ़ लेना है। अरे वेब, वेब ऑप्टिक्स में स्नेल्स लॉ पूछता है, ठीक है, हाइजीन का प्रिंसिपल पूछता है, फिर आ, ये स्नेल्स लॉ को प्रूव करने के लिए पूछता है दोस्तों, हम्म आ, फिर वेव फ्रंट क्या होता है, ये सब सारी चीज़ें हैं। और न्यूमेरिकल इन्हीं दोनों चैप्टर से आते भी हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ। तो आप, आपके पास पूरा टाइम है, आप न्यूमेरिकल का भी प्रैक्टिस कर सकते हो। न्यूमेरिकल नहीं आते तो छोड़ दो, आपके तेईस नंबर यहाँ पे ऑलरेडी पांच चैप्टर से आ रहे हैं, फेल नहीं हो गए, ठीक है, फेल नहीं होगे। बाकी इन दोनों चैप्टर से आप जितना बेस्ट अपना कर सकते हो, पूरा पूरा बेस्ट देने की कोशिश करना। ओके, तो दोस्तों ये आपका हो गया सत्ताईस तारीख तक आपका ख़त्म। अब मैं यहाँ पे एक्स क्यों डाला था कि आप को ये वीडियो जब भी मिलती है तो यहाँ पे जिस दिन से भी आप अगर मान लो आप पंद्रह को प्रिपरेशन नहीं अपनी करोगे तो जब भी अपना प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो वहाँ पे ये डेट लिख लेना और वहीं पे डायरेक्ट एक डेडलाइन लिख लेना कि हाँ मेरा यहाँ तक ख़त्म, मैं मुझे यहाँ तक इस दिन तक ख़त्म करना है। और वही जो पांच चैप्टर में जो ऊपर बताया था सीक्वेंस, जो electromagnetic wave, dual nature, atom nucleus, semiconductor, पहले उस आसान चैप्टर को पहले पढ़ना, ठीक है, तभी कॉन्सेंट्रेट से कॉन्सेंट्रेशन भी बनेगी, पढ़ भी लोगे और आपको दिखेगा भी कि हाँ मैंने इतना कंप्लीट कर लिया। ओके, फिर लास्ट में ये दोनों चैप्टर करना। हाँ, उसके बाद से क्योंकि क्योंकि एक फैक्ट इसके पीछे मान के चलो कि आप वो आसान चैप्टर है पढ़ते रह रहे हो, ज़्यादा दिमाग खपाओ नहीं है, वो प्यार से पढ़ते जाओगे, जल्दी निपटाते जाओगे, तो अगर आपका एग्जाम आता भी है, हाँ, तो आपके पास टाइम तो है ना, मार्च के इधर तो आपका एग्जाम होगा नहीं, आपके पास ऑलरेडी टाइम है तो आप पढ़ लोगे। या अगर इन मेहनत करके ये दोनों बड़े बड़े चैप्टर पढ़ते हो, बाई चांस एग्जाम कैंसिल हो गया तो क्या करोगे, तो वे पढ़ना बेकार हो जाएगा। देखो मैं मैं मेरी बात मान के चलो, ठीक है, एग्जाम कैंसिल नहीं होगा। पिछले साल मई में एग्जाम कैंसिल हुआ था यार, और वो भी क्यों कैंसिल हुआ था, वैक्सीन एक तो नहीं लगी थी, ऊपर से इतना कोरोना वायरस, तो भी तब जाके कैंसिल हुआ। इस साल कोई चांस ही नहीं बनता यार, ठीक है, तो आप अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिएगा। ओके, तो ये था दोस्तों, आप अब एग्जीक्यूट करने की बारी आ गई। चौथा एग्जीक्यूट, देखिए इसका सिंपल एक ही फंडा है, देखिए सबका अपना अलग टाइम टेबल होता है, कोई एक घंटा पढ़ता है, कोई दो घंटा पढ़ता है, कोई दस घंटा पढ़ता है, ठीक है। तो आप करना क्या है आपको कि आप देखो कंसिस्टेंटली अगर रोज 20 मिनट ही पढ़ते हो, मतलब अगर PHYSICS की अगर आप अगर आज, अगर आज आप PHYSICS पढ़ने बैठे तो मात्र 20 मिनट ही पढ़े, ठीक है, 20 मिनट ही पढ़े, देख लिए आज पहले दिन में देख लिए अच्छा क्या क्या इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट है, क्या क्या आता है, हाँ वो पढ़ लिए, फिर दूसरे दिन 20, तीसरे दिन 20, 30, 40, ढुक जाओ, इतना इंडल्ज हो जाओगे उस चैप्टर में, इतने इंडल्ज हो जाओगे चैप्टर में कि चैप्टर यूं खत्म हो जाएगा। और पाँच दिन एक चैप्टर को खत्म करने के लिए बहुत होता है, वो भी वो पाँच छोटे छोटे चैप्टर, ओके। तो ये थे सारी दोस्तों स्ट्रैटेजी जो कि आपको PHYSICS में बढ़िया और आसान अच्छा एकदम मार्क्स दे के जा सकती है। और उसके बाद से दोस्तों अगर आपको एक मैं आपको लिए एक चीज़ दिखा रहा हूँ, रुक जाइए दोस्तों, बस एक मिनट में आपको दिखा रहा हूँ। ये रहा दोस्तों, ठीक है, देख लीजिए, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्रिटिकल थिंकिंग, ठीक है। जैसे किसी भी दुनिया से पेपर ये लोग बना लें, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं इनको चैलेंजली बोल सकता हूँ कि भैया आप किसी भी दुनिया से पेपर बनाइए, ठीक है। इस पेपर में, इस पेपर में ये सातों चैप्टर के वीवीआईपी, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट गारंटेड सेलेक्टेड, यार कोई शब्द ही नहीं है, मैं क्या बताऊं उसको, क्योंकि वो इतने इंपॉर्टेंट है कि अगर आप ये कुछ नहीं पढ़ते हो, ये कुछ नहीं पढ़ते हो और ये बस करके जाते हो ना यार, करके जाते हो तो आपको आप पूरा पैंतीस का पैंतीस स्कोर करने से आप खुद नहीं रोक सकते हो, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें दोस्तों ये PHYSICS की, अगर आपको ये पेपर चाहिए तो इस, अरे ये वीडियो बहुत लंबा हो गया, ओके सॉरी दोस्त, अगले मतलब केमिस्ट्री बायो की अभी आ रही है, अभी आज ही उसकी भी मिल जाएगी, तो वो उतना बड़ा नहीं करूँगा, ऐसे ही वो भी होगी, बस फटाक से बता दूंगा। तो अगर आपको ये PHYSICS का ये V V I P most important paper चाहिए तो आप इस नंबर पे मैसेज करिएगा दोस्तों। अब देखिए फ्री में तो कोई चीज़ें नहीं मिलती ना, हर चीज़ का मतलब अगर मैं ही ये अगर बनवाया हूँ, टाइप करवाया हूँ तो इसका पैसा लगता है, सिंपल सी बात है दोस्तों। अगर वो आपको पेपर चाहिए तो इस नंबर पर मैसेज कर लीजिएगा, आपको वो मैं पेपर पीडीएफ फॉर्म में दे दूंगा, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट वीडियो में केमिस्ट्री की ऐसे ही धमाकेदार एकदम बवाल लाजवाब स्ट्रेटजी वाले वीडियो में। तब तक के लिए see you, have a good day.